हेलो स्टूडेंट, आज से हम स्पर्धा 2024 स्टार्ट करने जा रहे हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, SSC, बैंक, Railway, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी, तो आपके लिए सीरीज काफी helpful होगी। यहाँ पे मैं पूरा सिलेबस कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा एज सुन एज पॉसिबल। <coughs> सबसे पहले हम लोग ने, अभी मैंने आपके लिए एक कैलकुलेशन की एक सीरीज भी स्टार्ट की है, 45 डेज 45 कॉन्सेप्ट, आप उसको रील्स में देख सकते हो जाके। साथ ही साथ हम लोग ये बड़े, जैसे कई बार होता है ना बच्चों के डाउट थे, सर छोटे में एक मिनट में समझ में नहीं आ रहा, बहुत तेजी से आप बता रहे हो, तो उन्हीं सब चीजों को यहाँ पे हम पूरा कंप्लीट लेके आ रहे हैं। तो ये स्पर्धा 2024 आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं। आपको रेगुलर वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पे मिलते रहेंगे। अब <clears throat> आज का जो एजेंडा है, आज हम जो टॉपिक लेने जा रहे हैं वो हम लेने जा रहे हैं continued fraction. हम क्या बोलते हैं इसको? हम इसको बोल रहे होते हैं continued fraction, या फिर कई बार इसको हिंदी में लंगड़ा फ्रैक्शन भी बोलते हैं, लंगड़ा भिन्न भी बोल रहे होते हैं। तो continued fraction होता क्या है, हम सब पे बात करेंगे। तो आपका आज का एजेंडा हमारा क्या है, सबसे पहले हम लोग continued fraction या फिर जो लंगड़ा भिन्न मैं आपको बता रहा हूं वो क्या होता है उस पे हम लोग बात करेंगे। देखो मेरा थोड़ा सा स्टाइल अलग है, मैं क्वेश्चन को प्रायोरिटीज देता हूं, लेकिन क्वेश्चन की प्रायोरिटी बाद में देता हूं, पहले मैं कॉन्सेप्ट को प्रायोरिटी देता हूं, क्योंकि एक बार आपको अगर कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो <coughs> तो आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो उससे। तो सबसे पहले हम लोग प्रॉपर कॉन्सेप्ट को समझेंगे, थोड़ा समय देंगे, और उस समय देने के बाद फिर हम लोग क्वेश्चन पे जा रहे होंगे। तो सबसे पहले हम लोग continued fraction क्या होता है समझेंगे, फिर टाइप ऑफ क्वेश्चन कौन-कौन से आते हैं, तो हम लोग बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे एंड पूरा एडवांस लेवल तक जाएंगे कि चाहे आप SSC टायर 2 की तैयारी कर रहे हो, टायर 1 की कर रहे हो, किसी भी एग्जाम की कर रहे हो, अगर वहां पे ये क्वेश्चन आता है तो आप इसको सॉल्व कर ले जाओगे। थर्ड हमारा होता है जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हुए हैं, वो भी मैं साथ ही साथ आपको यहाँ पे सॉल्व कराता चलूंगा। तो मतलब ये पढ़ लिया तो आपको सारा कुछ, मतलब अगर आपने इतना देख लिया वीडियो को तो सारा कुछ आपको कवर हो गया। अब आपको कुछ और नया पढ़ने की continued fraction में जरूरत नहीं है, ठीक है। ओके, अब before starting the PPTs and question हम यहां पे थोड़ा सा देखते हैं continued fraction होता क्या है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो जब भी हमें कोई भिन्न दे रखी है, मान लो हमें दे रखा है कहीं पे सपोज 49/11, ये हमें एक भिन्न दिया हुआ है, फ्रैक्शन दे रखा है। अब इसको अगर हमें continued fraction में चेंज करना है तो उसका फॉर्मेट क्या होता है वो देखते हैं। देखो सिंपल सा फॉर्मेट होता है A1 plus B1 upon A2 plus B2 <coughs> Upon A three plus B three upon A four plus B four dot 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 so on, इस तरीके से ये चलता रहता है। आपने इस तरह के फ्रैक्शन देखे होंगे कहीं पे, जैसे मान लो one plus one upon one plus one upon one plus one by four, suppose ऐसा दे रखते हैं। अब यहाँ पे ए वन की वैल्यू वन हो गई, बी वन की वैल्यू भी वन है, पर ये वैल्यू चेंज भी हो सकती है, कई बार ये वन हो सकती है, कई बार टू हो सकती है, कई बार थ्री हो सकती है, डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। तो ये जो फ्रैक्शन आपका होता है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग continued fraction बोलते हैं। अब हम मान लो ये संख्या है हमारी, ये फ्रैक्शन दे रखा है, हम इसको इसमें चेंज कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं वो हम देखेंगे अभी, ठीक है। अब <coughs> अगर मुझे इसको सिंपल बनाना है तो सिंपली ये तो हमारा continued fraction हो गया। अगर मैं इसको जीरो कर दूं, अगर मैं ए वन को जीरो कर दूं, तो उसी को हम अगर मान लो क्वेश्चन ऐसा स्टार्ट हो जाए बी वन अपॉन मान लो A two plus B, B two dot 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 so on, अगर यहाँ पे ए वन की वैल्यू जीरो हो जाए तो इसको हम लोग सिंपल continued fraction बोल देते हैं, ठीक है। <coughs> दोनों सेम ही चीज है, हम लोग भी बात करेंगे दोनों पे। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि मान लो अगर हमें एक संख्या दे रखी है 49 अपॉन 11, 49 अपॉन 11। अब अगर हमें इसे continued fraction में तोड़ना है तो हम कैसे तोड़ सकते हैं। उससे पहले एक चीज आप और समझ लो, जो यहाँ पे बच्चा कंफ्यूज होता है कि मान लो कहीं भी अगर ऐसा दे रखा है one upon A upon B, one upon A upon B, तो इसका मतलब क्या होता है? <coughs> इसका मतलब सिंपली होता है बी अपॉन ए। अगर आप इसको करोगे तो ये बी आपका ऊपर चला जाएगा और ए यहाँ पे, या फिर इसको ऐसे भी देख सकते हो, अगर मान लो कहीं पे A upon B upon C upon D दे रखा है तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है A upon B multiply by, ये ऊपर जाएगा और रिवर्स हो जाएगा, तो रिवर्स हो क्या हो जाएगा, डी अपॉन सी। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी चाहिए। मतलब कहीं भी अगर ए अपॉन बी लिखा हुआ है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन upon B upon A. ये दोनों सेम ही चीज है, इसको बस आपको ध्यान में रखना। ये जब ऊपर जाएगा, ये जब ऊपर जाएगा तो क्या होगा, ये ये उल्टा हो जाएगा। जब बी अपॉन ए ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये उल्टा हो जाएगा। ये आपको बस समझने की यहां जरूरत है। अब देखो जैसे हमने कहा ना कि 49 अपॉन 11, अब जैसे मान लो हमें एक फ्रैक्शन दे रखा है 49 अपॉन 11, अब हम हम इसको अगर तोड़ना चाहें कि कैसे हम इसको continued fraction में लिख सकते हैं, देखो कैसे लिखोगे आप इसको। आप इसको लिख रहे होगे 49 अपॉन 11 क्या हो गया, ग्यारह चौक चौवालीस। क्या मैं इसको 4 प्लस फाइव अपॉन इलेवन लिख सकता हूं कि नहीं?
ठीक है, अगर आप देखो तो क्या किया हमने, सिंपली देखो आप यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम उनचास को भाग कर रहे हैं किससे, ग्यारह से। तो कितनी बार जाएगा ये, चार बार जा रहा होगा। कितना आ गया, चौवालीस आ गया, पांच बच गया हमारा। ठीक है, तो हमने क्या लिखा, फोर्टी नाइन अपॉन इलेवन को फोर प्लस फाइव अपॉन इलेवन। लेकिन हमारा <coughs> फॉर्मेट कैसा होता है, फॉर्मेट होता है वन अपॉन में, वन अपॉन में होता है कि नहीं होता? तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, four plus one upon eleven by five. अभी बताया मैंने आपको फोर, क्योंकि फॉर्मेट हमारा कैसा है, इसी तरीके से फॉर्मेट है हमारा, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, four plus one upon eleven upon five कर सकते हैं इसको। अब आपको क्या करना है, अब आप सेकेंड लेवल पे, सेकेंड लेयर पे क्या करोगे, इसको ब्रेक करो इलेवन अपॉन फाइव को। अब अगर मुझे इलेवन अपॉन फाइव को ब्रेक करना है तो मैं कैसे करूंगा, पांच दूनी दस प्लस एक बटा पांच कर सकता हूं कि नहीं कर सकता आराम से इसको। इसका मतलब क्या हुआ, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, फोर प्लस वन अपॉन, अब यहां पे क्या आ रहा है, two plus one upon five, two plus one upon five. अब देखो अब ये किस फॉर्मेट में आ गया, अब ये आपका continued fraction के फॉर्मेट में आ गया कि नहीं आ गया। ठीक है, तो हमने क्या किया, हमने इसको continued fraction में तोड़ दिया। <coughs> अब यहां समझना क्या है, कई बार क्वेश्चन ये भी देख के ये पूछ सकता है, या फिर ये दिया हो आपको ये निकालना आना चाहिए, या फिर ये दिया हो ये निकालना आना चाहिए। अब शॉर्टकट्स हैं उसके, वो हम बात करेंगे उस पर, लेकिन ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए कि कैसे हम इसको फ्रैक्शन में चेंज कर रहे होते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हमारे लिए। ठीक है, अब अगर आपको ये समझ में आ गया है तो आप मुझे 249 अपॉन 29 को continued fraction में लिख के आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे कि कैसे इसको हम continued fraction में चेंज करते हैं। मैं हमेशा बोलता हूं प्रोसेस सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप डायरेक्टली क्वेश्चन पे चले जाओगे हो सकता हो सॉल्व कर लो। देखो दो चीजें होती है, एक वो बच्चा होता है जिसको आती है मैथ्स, अगर जिस बच्चे को मैथ्स आती है वो डायरेक्टली क्वेश्चन पे जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आपको मैथ्स नहीं आती है तो आपको पहले पूरा प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा, आपको इसको सॉल्व करिए फिर आप क्वेश्चन पे जाइए, आप सॉल्व कर लोगे, कोई बहुत दिक्कत नहीं है। तो I hope आपको continued fraction समझ में आया होगा। अब हम लोग इस पे क्वेश्चन देखते हैं और क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो अब ये क्वेश्चन दे रखा है, अब ये continued fraction दे रखा है हमें और हमें चेंज करना है उसको नॉर्मल फ्रैक्शन में। तो पहले हम ट्रेडिशनल तरीके से करके देखते हैं इसको, और एक बार हमारा ट्रेडिशनल तरीके से हो गया, क्योंकि दोनों चीजें आनी चाहिए, कई बार गलती हो जाती है, नहीं याद आ रहा कैसे करना है, तो पहले हम ट्रेडिशनल तरीके से देख लेते हैं, फिर मैं इसका शॉर्टकट बता दूंगा। देखो ये कैसे होगा, ये दिया है one plus one upon one plus one upon One plus two by five ये दे रखा है। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं? देखो, सबसे पहले हम लोग सबसे नीचे वाले टर्म को सॉल्व करेंगे। तो वन plus two upon five अगर सॉल्व करना है तो इसको आपको भाई ये मुंहजबानी कर लेना चाहिए आपको। ये कैसे करोगे? फाइव एलसीएम ले लिया, ये कितना आ जाएगा? ये फाइव आ गया, ये टू आ गया, तो कितना हो जाएगा? सेवन अपॉन फाइव आ जाएगा, ठीक है। या directly one plus two upon five होता है तो हम फाइव प्लस टू को जोड़ के ऊपर लिख देते हैं तो ऊपर सेवन अपॉन फाइव आ जाएगा पूरा पूरा। तो जब मैं इसको चेंज करूंगा पूरे को तो ये कितना आ रहा है? ये हमारा आ रहा है सेवन अपॉन फाइव। तो मैं यहां पे क्या लिख दूंगा? मैं यहां पे लिख दूंगा सेवन अपॉन फाइव, ठीक है। अभी जो सेवन अपॉन फाइव आया, one upon seven upon five, तो अब ये ऊपर चला जाएगा फाइव, सेवन नीचे आ जाएगा। तो मैं इसको और कैसे लिख सकता हूं? क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं? सेवन अपॉन फाइव था तो फाइव अपॉन सेवन हो जाएगा ये, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करो one plus five upon seven को, तो मैंने क्या कहा, अगर वन है यहाँ पे तो इन दोनों को जोड़ दो, सात पांच बारह, बारह बटा सात हो जाएगा ये पूरा एक्सप्रेशन। आप चाहो तो इसको ऐसे भी कर सकते हो, सात प्लस पांच बारह बटा सात, तो ये कितना हो जाएगा? ये हमारा हो जाएगा बारह बटा सात। अब क्या होगा, वन अपॉन बारह बटा सात, सात ऊपर चला जाएगा, बारह यहां रह जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा? ये सात ऊपर चला आया, बारह आपका नीचे ही रह गया। <coughs> अब इसको सॉल्व करें, वन प्लस सात बटा बारह, तो ये बारह प्लस सात उन्नीस बटा बारह कितना आ जाएगा? ये ये आपका उन्नीस बटा बारह आपका आंसर आएगा। तो आप देख सकते हो ऑप्शन में ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये तो हो गया ट्रेडिशनल तरीका जो कई बार टाइम भी ले लेगा, ठीक है। अब कैसे हम इसको चुटकियों में, मिनटों में सॉल्व कर सकते हैं वो देखते हैं। शॉर्टकट क्या है इसका, ठीक है ना, शॉर्टकट क्या है। तो अब शॉर्टकट क्या है वो देखते हैं हम लोग। जो टिप है हमारी, प्रो टिप, वो क्या है हमारी यहाँ पे कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आप क्या करो, दो बटा पांच यहां दे रखा है, आप यहां पे दो लिख लोगे, फिर आप पांच लिख लोगे, ठीक है। फिर देखो कितनी बार और स्टेप ये वाला है, वन <coughs> या वन या जो भी संख्या यहाँ पे है वो कितनी बार, एक दो तीन बार है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे वन टू थ्री, हम यहाँ पे तीन जो है हमने यहाँ पे खाने इसको खींच दिया, ठीक है ना, थ्री तीन स्पेस हमने यहाँ पे क्रिएट किया। अब यहां देखो साइन कौन, सब में प्लस साइन है, सब में प्लस साइन है। अब आप क्या करोगे, आप इन दोनों को ऐड करो। क्यों ऐड कर रहे हैं? क्योंकि प्लस साइन है, तो फाइव प्लस टू सेवन। अगले में क्या है, फिर से प्लस साइन, सात पांच बारह, बारह सात उन्नीस, ठीक है, अब आपका जो आंसर आएगा वो आंसर क्या आएगा, दिस अपॉन दिस, मतलब उन्नीस बटा बारह आपका आंसर आ रहा होगा। क्या किया हमने, दो बटा पांच था, हमने दो और पांच यहां लिख दिया। अब हमने क्या किया, <coughs> यहां पे वन टू थ्री, तीन बार एक था, हमने तीन बार एक को लिखा। अब हम इसको पांच प्लस दो सात कर दिया, सात प्लस पांच बारह कर दिया, बारह प्लस सात उन्नीस कर दिया। मन में बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे होंगे, सर निगेटिव है तो क्या होगा, एक नहीं है तो क्या होगा। थोड़ा पेशेंस, ठीक है ना, पेशेंस सबसे बड़ा वर्च्यू है किसी भी स्टूडेंट के लिए अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो। थोड़ा पेशेंस रखो, सब पे बात करने वाले हैं हम लोग, ठीक है। ओके, <coughs> ये देखो, अब ये सेम तरह क्वेश्चन है, इसको हम लोग शॉर्टकट से ही करते हैं। क्या करेंगे, टू लिखा, थ्री लिखा, कितने स्पेस क्रिएट करेंगे, one two three four five, one two three four five. अब आपका सब जगह प्लस में है, कोई दिक्कत ही नहीं, फिर तो सब जगह जोड़ते चले जाओ। तीन प्लस दो पांच, पांच प्लस तीन आठ, आठ प्लस पांच बारह, आठ प्लस पांच तेरह, तेरह प्लस आठ इक्कीस और इक्कीस प्लस तेरह चौंतीस, ठीक है ना। तो आंसर कितना हो जाएगा? अच्छा, अब देखो यहां पे आपको सीधे सीधे x की वैल्यू नहीं पूछा, ये ये x बराबर इतना दे रखा है। अब अगर यहां पे पूछता कि x की वैल्यू क्या है तो आंसर क्या होता, चौंतीस बटा इक्कीस। लेकिन यहां पे क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, three x plus eight upon seven का मान बताओ। तो <clears throat> इसका मान कैसे बताएंगे? अब चौंतीस बटा इक्कीस तो आ गई x की वैल्यू, ये x दे रखा था, लेकिन थ्री एक्स तीन से गुणा कर दिया, ये सात आ गया, प्लस आगे कितना है, आठ बटा सात है, तो चौंतीस बटा सात प्लस आठ बटा सात, चौंतीस प्लस आठ कितना हो गया, बयालीस बटा सात। तो ये कितना आंसर आ जाएगा, ये आंसर आपका छह आ जाएगा। सही आंसर क्या होगा, सही आंसर छह होगा। तो आपको देखना है क्या पूछ रहा है, x नहीं पूछ रहा, x से एक और आगे स्टेप बढ़ गया, तो ये आपसे पूछने की कोशिश कर रहा है। आगे बढ़ते हैं इसमें। अब ये एक और क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में आप देखो, ये सिंपल उसी तरीके क्वेश्चन है, इसमें तो आराम से कर लो, कोई दिक्कत ही नहीं यहाँ तो, ये तो आराम सॉल्व हो जाएगा। ये टू है, ये फाइव है, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच। <clears throat> अब क्या करेंगे, सब जगह प्लस है तो पांच प्लस दो सात, सात प्लस पांच बारह, बारह प्लस सात उन्नीस, उन्नीस प्लस बारह इकतीस, इकतीस प्लस उन्नीस पचास। आंसर कितना आएगा, पचास बटा इकतीस, पचास बटा इकतीस आपका आंसर आएगा। तो आप देख सकते हो फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में हम आंसर निकाल रहे हैं। मतलब कॉन्टिन्यूड अगर फ्रैक्शन दे रखा है, लंगड़ा भिन्न दिया हुआ है, तो how much time you will take, दस से पंद्रह सेकेंड आपने, अगर आपको ये टेक्निक समझ में आ गई, आप दस से पंद्रह सेकेंड में आंसर निकाल सकते हो, ठीक है ना।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, इससे पहले देखो, अब एक चीज आपको बता दूं पहले मैं, कंफ्यूजन कहां पे होता है, कंफ्यूजन वाला क्या एरिया है। अब देखो कंफ्यूजन वाला एरिया कहां पे है। अगर मान लो कहीं ऐसे लिखा हुआ है जहां बच्चा कंफ्यूज होता है, गलती करता है, कि जैसे मान लो <coughs> कहीं लिखा है one plus one upon one plus one upon one plus one upon one plus one upon five, मान लो ऐसा दे रखा है, ये पहला केस हो गया। और इसी का दूसरा केस कौन सा है, अगर क्वेश्चन में ऐसे ना देख के यहां से स्टार्टिंग है, मतलब ये वाले पार्ट से स्टार्टिंग हो जाए, जैसे one upon one plus one upon one plus one upon one plus one by five. अब दोनों में अंतर कहां पे है, जैसे ये ए वन था तो आपको जो बताया था मैंने फ्रैक्शन का तरीका, तो ए वन था तो इसका मतलब क्या हुआ, ए वन की वैल्यू जीरो हो गई, बाकी वैसे ही दे रखा है। अब देखो आंसर में कैसे चेंज करेंगे और अगर आप शॉर्टकट यूज कर रहे हो तो <coughs> कैसे चेंज आएगा वो देख लेते हैं हम लोग इसको एक बार। ठीक है, चलो अब इसको शॉर्टकट अगर यूज कर रहे हैं हम लोग, तो हमने वन लिखा, फाइव लिखा, एक दो तीन चार स्टेप हैं, तो एक दो तीन चार, पांच प्लस एक छह, छह प्लस पांच ग्यारह, ग्यारह प्लस छह सत्रह, सत्रह प्लस ग्यारह अट्ठाईस, तो कितना आ जाएगा ये अट्ठाईस बटा सत्रह। एक बार देख लेते हैं, पांच एक छह, छह पांच ग्यारह, ग्यारह और छह सत्रह, सत्रह और <coughs> ग्यारह अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस बटा सत्रह आपका आंसर आ गया। लेकिन अगर आप यहां देखो तो यहां क्या आएगा, ये आएगा वन लिखा फाइव लिखा। अब यहां पे वन टू थ्री स्टेप है सेवर, वन टू थ्री, तो ये कितना हो जाएगा, पांच प्लस एक छह, छह पांच ग्यारह, ग्यारह और छह सत्रह, ठीक है। अब ध्यान क्या रखना है, देखो यहां पे वन प्लस ये है, अगर अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं वन अपॉन सत्रह बटा ग्यारह, देखो आंसर किसका आ रहा, हमने इसको नहीं लिया है भाई, ये तो पिक्चर में ही नहीं है ना, इसको अगर मैं हटा देता हूं, चलो इसको मैं हटा देता हूं यहां पे, तो क्या कोई आंसर बदलेगा, आंसर कितना आएगा, आंसर आ रहा होगा सत्रह बटा ग्यारह इस एक्सप्रेशन का आ रहा होगा कि नहीं आ रहा होगा। और क्वेश्चन में क्या दे रखा है, क्वेश्चन में दे रखा है वन अपॉन दिस, तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं सत्रह बटा ग्यारह जो हमारा आंसर इस वाले पार्ट का आया, इस वाले पार्ट का, इसको हटा के अब उसे क्या कर रहे हैं हम लोग, वन अपॉन सत्रह बटा ग्यारह कर दे रहे हैं, तो ये कितना हो जाएगा, ग्यारह बटा सत्रह हमारा आंसर आएगा। तो बस ध्यान एक चीज का रखना है आपको कि जब यहाँ पे कोई संख्या नहीं दे रखी है, तो अभी तक हम क्या लेते हैं, अट्ठाईस बटा सत्रह ले रहे थे, ये अपॉन ये ले रहे थे, लेकिन अगर यहाँ कोई संख्या नहीं दे रखी है तो हम जस्ट उल्टा लेते हैं, ग्यारह बटा सत्रह आपका आंसर हो जाएगा। बस ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है।
आ रही वो की बात समझ में है। अब देखो इस पे क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। अब देखो सेम कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। यहाँ पे क्या दे रखा है, अब देखो यहाँ पे वन अपॉन में दे रखा है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमने अभी तक पढ़ा उसमें देखो कैसे करेंगे हम इसको। हम सबसे पहले यहाँ पे टू लिखेंगे, देन नाइन लिखेंगे। अब देखो यहाँ पे one two three four, four step है, तो one two three four step हो गए। अब हम क्या करेंगे इसमें, अब हम इसमें सब जगह ऐड का है तो ऐड करते चलेंगे। Nine plus two eleven, eleven plus nine twenty, twenty plus eleven thirty one, thirty one plus twenty fifty one. अब देखो यहाँ पे अभी तक हम क्या करते आए हैं, दिस अपॉन दिस आंसर होगा, लेकिन हमने इसका आंसर निकाला, इस वाले पार्ट का आंसर निकाला है, तो इस वाले पार्ट का आंसर बिल्कुल आएगा fifty one upon thirty one, लेकिन अगर हम इस वाले पार्ट का देखेंगे पूरा आंसर तो आंसर कितना आ रहा होगा वन अपॉन दिस, तो मतलब हम ये अपॉन ये ले रहे होंगे, तो आंसर क्या आएगा थर्टी वन अपॉन फिफ्टी वन हमारा आंसर, मतलब <coughs> ए हमारा आंसर यहाँ पे आ रहा होगा। ठीक है, अब एक क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखो यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे माइनस साइन आ गया है, तो माइनस साइन में क्या होगा वो देखते हैं हम लोग। हम फिर से वही सारे स्टेप करेंगे। हमने यहाँ टू लिख लिया, नाइन लिख लिया। अब क्या कर रहे होंगे, वन टू थ्री स्टेप है, तो वन टू थ्री स्टेप, लेकिन अभी तक हमारे सारे प्लस साइन थे, अब हमारे सारे माइनस साइन आ गए हैं। अभी तक क्या थे हमारे सारे प्लस साइन थे, अब हमारे सारे के सारे माइनस साइन आ गए हैं। तो जैसे ही माइनस साइन आया यहाँ पे, अब क्या करेंगे हम, अभी तक हम प्लस कर रहे थे, अब माइनस करना, तो नाइन माइनस टू कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। अगले स्टेप में क्या करेंगे हम लोग, फिर से माइनस, तो सेवन माइनस नाइन ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा माइनस टू। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में माइनस टू माइनस सेवन, तो कितना आ जाएगा माइनस नाइन। ठीक है, अब इसका आंसर क्या होगा, चूंकि वन माइनस है तो इसका आंसर सिंपली नाइन अपॉन <coughs> इसका आंसर सिंपली नाइन बाई टू हो जाएगा। इसका आंसर कितना हो जाएगा, नाइन बाई टू। तो बस कुछ नहीं करना, जब प्लस दिया हुआ है तो प्लस करेंगे, माइनस दिया हुआ है तो माइनस करेंगे, इतना आपको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेम पैटर्न पे है, वन लिखा फाइव लिखा, फाइव, अब एक दो तीन चार step, one two three four step. अब क्या करेंगे, सब जगह माइनस साइन है, तो आप चाहो तो कंफ्यूजन ना हो इसलिए आप सब जगह माइनस साइन लग दो।
ठीक है, फाइव माइनस अब यहां पे वन, <coughs> फोर आ गया, four minus five minus one आ गया, ठीक है। अब अगले स्टेप में माइनस वन माइनस फोर तो कितना जाएगा, माइनस फाइव आ जाएगा। अगले स्टेप पे क्या होगा, देखो minus five minus of minus one तो कितना जाएगा, माइनस फाइव प्लस वन तो ये माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। अब आपका आंसर पूछेगा तो आंसर क्या होगा, four minus four upon minus five, ये कैंसिल हो गया तो कितना आ जाएगा ये फोर अपॉन फाइव आपका आंसर आ जाएगा। <coughs> आपको विद साइन जाना है, दोनों जगह माइनस माइनस है तो इसका मतलब क्या हुआ, ये minus four upon minus five तो फोर अपॉन फाइव आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है सर। तो सिंपल क्वेश्चन है, डिफिकल्ट नहीं, बस कॉन्सेप्ट आपको समझ में आना चाहिए। अब देखो यहाँ पे क्या है, कई जगह पे प्लस है, कई जगह पे माइनस है, तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे वन लिखेंगे, थ्री लिखा, one two three four five step, one two three four five step. अब क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे पहला साइन आप चाहो तो यहां लिख लो, माइनस में है, फिर प्लस में है, अगला साइन फिर माइनस में है, फिर अगला साइन प्लस में है, फिर माइनस में है। अब सबसे पहले आप क्या करोगे, थ्री माइनस वन तो कितना आ जाएगा, ये टू आ गया, ठीक है। अब अगले में क्या है, देखो आप चाहो तो अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, क्योंकि ये माइट बी कंफ्यूजिंग हो जाए थोड़ा सा, तो हम इसको यहां से लिख लेते हैं, माइनस कर दिया, इसे प्लस कर दिया, इसे माइनस, जैसा भी आपका मन करे, बस आपको स्टेप राइट रखना है, ये ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे अब इसके ऊपर तो कोई दिक्कत नहीं होगी, थ्री माइनस वन हो गया। अब यहाँ पे प्लस साइन है तो थ्री प्लस टू कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। अब फाइव के ऊपर क्या है, माइनस साइन है, तो हम क्या करेंगे, फाइव माइनस टू तो कितना हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा। अब फिर से प्लस साइन है तो थ्री प्लस फाइव एट आ जाएगा। अब एट माइनस थ्री फाइव आ जाएगा। आपका आंसर क्या आ जाएगा, फाइव अपॉन एट आपका आंसर होगा। जो पहले हम लोग कर रहे थे उसमें भी सेम ही चीज आएगी, ऐसा नहीं कि कुछ हमने अलग किया वहां पे। एक मिनट, हमने कुछ अलग नहीं कर दिया यहाँ पे कि हमने साइन को अलग से कर दिया। साइन लिखने का तरीका है, आप जहां मन कहे लिखो, बस ध्यान रखना है आपको कि एक प्लस है एक माइनस है। जैसे मान लो हमने यहाँ वन लिखा, वहां थ्री लिखा। अब अगर मान लो हम यहाँ साइन स्टार्ट करते हैं कि पहला माइनस है, दूसरा प्लस है, फिर माइनस है, फिर प्लस है, फिर तो ये लास्ट तक जा रहा है, ये यहीं तक खत्म हो जा रहा है। अब आपको ये ध्यान में रखना है कि थ्री अब यह इसके ऊपर ही लिखा हुआ है और यहाँ पे थ्री माइनस वन तो कितना हो जाएगा, ये टू हो जाएगा। अब ये ऐसा चलेगा कुछ ऐसा, ऐसा चल रहा होगा कुछ। अब टू प्लस थ्री तो ये कितना हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा। अब ये ऐसा चल रहा होगा कुछ, ये बस ध्यान में रखना है। साइन आपकी मर्जी, आप चाहो तो ऊपर लिख दो जस्ट ऊपर, और चाहो तो आप बगल में लिख दो, आंसर नहीं चेंज होने वाला। ये प्रैक्टिस के ऊपर आप कौन सी प्रैक्टिस करते हो, आंसर आपका सेम ही आने वाला है, ठीक है। ओके, अब देखो यहाँ पे टू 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 कुछ चेंज हुआ। अभी तक हम क्या देख रहे थे, <coughs> अभी तक हमारे पास जो नंबर थे वो जैसे हमने देखा था कि आपका continued fraction जो होता है A one upon B one plus A two plus B two upon A three plus B three upon A four, इस तरीके से कुछ हो रहा होता है। अभी तक हमने जो देखा, हमने क्या देखा था, A one A two A three A four, ये वन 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 था, B one B two B three B one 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 था, उसके बाद में कुछ वैल्यू हो रही थी। तो ये सिंपल केस था, हमने इसको करके देखा। अब मान लो यहाँ पे इसकी कुछ वैल्यू आ जाती है, मतलब <coughs> अब हम सिंपल तरीके से इसको नहीं देख रहे हैं। अब हम क्या देख रहे हैं, देखो अभी तक हमने ऐसे लिखा one plus one upon one plus one upon one plus one upon one plus two upon five, ठीक है, ये एक तरीका हो गया। अब सेकंड तरीका क्या है, अभी हम करने आ रहे हैं two plus one upon two plus one upon two plus one upon two plus one two by five, suppose ऐसा कुछ आने जा रहा है, ठीक है ना। तो अब अंतर क्या आ गया, जो वन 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 जो ये A one A two A three A four था, अब उसकी जगह कोई वैल्यू इंट्रोड्यूस हो गई, वो दो भी हो सकती है, तीन भी हो सकती है, पांच भी हो सकती है, हमें प्रोसेस को समझना है। तो देखो कैसे करेंगे हम, क्या डिफरेंस आएगा वो देखते हैं। देखो सबसे <clears throat> पहला स्टेप तो वही रहेगा कि हम वन लिखेंगे, फाइव लिखेंगे, वन टू थ्री फोर प्लेसेस हैं, तो वन टू थ्री फोर प्लेसेस हो गए ये, ठीक है। अब देखो आप क्या करोगे, आप जो भी यहाँ पे संख्या लिखी है ना, आप उसको ऊपर लिख लो। ये टू है, देन टू है, फिर टू है। <clears throat> अब फिर से वही बात कि आप चाहो तो यहां से लिख सकते हो, बस आपको फिर वो ये इससे करना। अब क्या करोगे आप, जो भी यहां संख्या होती है इससे पहले आपको इस संख्या को गुणा करना होता है। तो पांच गुणे दो, यहां पे क्या आएगा, यहां पे आएगा पांच गुणे जो संख्या यहां पे है, तो ये दो है प्लस वन, वन कहां से आ रहा है, वही। पहले हम क्या करते थे, पहले हम डायरेक्टली इसमें इसको जोड़ देते थे कि पांच में एक जोड़ दिया छह आ गया। अभी हम क्या करेंगे, हम इस पांच में जो संख्या यहां दे रखी है उससे पहले गुणा करेंगे। अब पांच को दो से गुणा किया दस हो गया, दस प्लस एक ग्यारह हो गया। अब आप कहोगे सर पहले आप गुणा क्यों नहीं करते थे? देखो पहले भी गुणा करते थे हम लोग, लेकिन चूंकि यहां पे वन होता था तो पांच गुणे वन कोई फर्क नहीं पड़ता था। आ रही बात समझ में कि नहीं? देखो आप यहाँ पे, जैसे अगर मैं यहाँ पे शो करूं आपको तो आप देखो यहां भी हम क्या कर रहे हैं, दो लिखा, पांच लिखा, one two three four step लिखे, वन टू थ्री फोर। अब हम क्या करेंगे, यहां पर जो संख्या है वन लिखा, वन लिखा, वन लिखा, वन। अब क्या हुआ देखो, आपने पांच को एक से गुणा किया तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता था, तो इसीलिए उसको अलग से नहीं बताया। लेकिन अब क्या है, अगर मान लो दो है यहाँ पे, तो आप जब पांच को दो से गुणा करोगे तो फर्क पड़ने लगेगा। इसीलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, इसीलिए हम लोग यहाँ पे अब इसको लिख के गुणा करना पड़ेगा, ध्यान बस इस चीज का रखना है। तो पांच गुणे दो प्लस एक ही कितना आ गया आपका, ये ग्यारह आ गया। इसमें आई होप किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगला देखो, अब ग्यारह के ऊपर दो है, फिर ग्यारह को दो से गुणा करेंगे, ग्यारह दूना बाईस, और पिछली संख्या को ऐड करेंगे तो बाईस प्लस पांच सत्ताईस आ गया। ठीक है, अब फिर क्या करेंगे, सत्ताईस को दो से गुणा कर रहे होंगे, ठीक है, सत्ताईस दूना चौवन, चौवन प्लस ग्यारह कितना आ गया, पैंसठ आ गया। <coughs> पैंसठ गुणे दो एक सौ तीस, पैंसठ गुणे दो एक सौ तीस, एक सौ तीस प्लस सत्ताईस कितना हो गया, वन फिफ्टी सेवन आ गया। कुछ नहीं किया, जो भी यहां पे दे रखा है पहले गुणा करेंगे फिर जोड़ेंगे पिछला वाला। सब जगह जोड़ था तो पहले गुणा करेंगे फिर जोड़ रहे होंगे, माइनस होगा तो गुणा करके माइनस कर रहे होंगे, जो भी जैसा दिया वो आपको समझ में आ गया। तो देखो दो वेरिएबल आ गए, एक तो आ गया कि यहां पे क्या साइन है और दूसरा यहां पे वैल्यू क्या है। अगर वन है फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर कोई और नंबर है तो कैसे कर रहे होंगे। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा one fifty seven upon sixty five. ये आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। <coughs> तो ये भी एक तरीका है जिससे हम सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन। ओके, <coughs> ये भी आपका सीआरपीएफ में आया हुआ है, सेम तरीके से यहाँ पे बस एक जगह प्लस है, बाकी जगह पे माइनस है, तो इस चीज का आपको ध्यान में रखना है। अब क्या करोगे, वन लिखोगे, फोर लिखोगे, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब यहां पे तो गुणा करने वाला है कि भाई यहां पे चार से गुणा करेंगे, यहां पे तीन से गुणा कर रहे होंगे, फिर दो से गुणा कर रहे होंगे <coughs> और फिर दो से गुणा कर रहे होंगे, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ अगर आप देखो तो एक साइन भी है। अब यहां पे माइनस है, पहले माइनस मतलब माइनस करेंगे, फिर ये भी माइनस है, ये भी माइनस है और ये आपका प्लस है। अब देखो कैसे करेंगे, चार चौक सोलह माइनस वन, पहले अभी तक हम प्लस करते थे इसे, लेकिन चूंकि यहां माइनस है तो क्या करेंगे, चार चौक सोलह माइनस वन, ये कितना आ जाएगा, ये आपका पंद्रह आ जाएगा।
ठीक है ना, चार चौक सोलह माइनस वन पंद्रह आ गया। अब क्या करेंगे, पंद्रह तिहाई पैंतालीस, ठीक है, पैंतालीस माइनस चार। अब पंद्रह तिहाई पैंतालीस क्यों माइनस, क्योंकि माइनस साइन है, पैंतालीस माइनस चार इकतालीस आ गया। अब क्या करेंगे, इकतालीस दुना बयासी, बयासी माइनस पंद्रह तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी सेवन हो जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा, सिक्सटी सेवन। अब ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी सेवन इंटू टू, तो छह दूनी बारह, एक one thirty, one thirty four plus forty one, तो one thirty four plus one, one thirty five plus forty, one seventy five, ठीक है, ठीक है। अब इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा one seventy five upon sixty seven. अब देखो इसमें कौन से ऑप्शन में ये तो आंसर नहीं हो सकता, ये भी आंसर नहीं हो सकता, ये भी आंसर नहीं हो सकता। अब देखो क्या ये वाला आंसर हो सकता, पॉसिबल है क्या यहाँ पे? तो बिल्कुल वही आंसर है आपका। देखो आप यहाँ पे 67 into two plus forty one upon sixty seven, और आप इसको अगर ध्यान से देखो तो ये क्या है, 67 इंटू हमने 2 किया था प्लस 41 को हमने ऐड, तो ऊपर वाली चीज एग्जैक्टली यही है और अपॉन में 67 आएगा, तो आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा। तो बड़ा सिंपल सा है चीजें, बस आपको कैलकुलेशन सही रखनी है, जोड़ घटाव गुणा भाग सही करना, बाकी चीजें आपकी आसानी से हो जाएंगी, ठीक है। अब एक देखो नया टाइप देखते हैं। नया टाइप में क्या, अभी तक हमने देखा कि भाई ये यहाँ पे चेंजेस थे, ये प्लस माइनस हो रहा था। अब क्या है यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ भी बी की वैल्यू भी हमने चेंज कर दी। अभी तक क्या था, हम सिर्फ ये ए वाली वैल्यू को वेरिएबल कर रहे थे, कई बार वन कर रहे थे, कई बार टू कर रहे थे, कई बार फोर कर रहे थे। अब हमने क्या किया, बी को भी चेंज कर दिया और ए को भी चेंज कर दिया। अब थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया चीजें, ठीक है। तो ऐसे केस में कैसे सॉल्व करेंगे ये हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। अब देखो फिर से वही लॉजिक, सबसे पहले आप दो को लिख लो, सेवन लिख लिया, फाइव लिख लिया, ठीक है। अब वन टू थ्री स्टेप है तो हम क्या करेंगे, वन टू थ्री स्टेप लिख लिया हमने यहाँ पे, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है किसी को। अब देखो सब जगह प्लस साइन है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पे आपका वन है, यहां पे आपका फाइव है और वहां पे आपका थ्री है। ये तीन स्टेप आपके फिर से हो गए। अब आपको क्या करना होगा, सबसे पहले देखो <clears throat> सबसे पहले आप पहला स्टेप कैसे निकालोगे, यहां पे आपका वन है तो आप देखो सबसे पहला स्टेप वैसा ही रहने वाला है कि फाइव को आपने एक से गुणा किया, कितना आ गया, पांच आ गया, और आपने यहां पे सात को ऐड कर दिया। क्या किया, पांच को एक से गुणा किया, सात ऐड कर दिया, कितना आ गया, ये बारह आ गया। लेकिन अब जो यहां वैल्यू आ रही है, अब क्या करना है, यहां पे एक नंबर है तीन, अब जो भी यहाँ वैल्यू आ रही है उसे आप क्या करोगे, इस जो यहाँ पे नंबर है उससे भाग दे रहे होगे। तो 12 को अगर हम 3 से भाग देंगे कितना आएगा, ये हमारा 4 आ रहा होगा। ध्यान दो, जो यहाँ वाला नंबर है ये गुणा में जाएगा और जो यहाँ वाला नंबर है ये भाग में आ रहा होगा, ठीक है ना सर। तो क्या किया, <coughs> पहला स्टेप में यहाँ गुणा करके देखा, एक था तो पांच एक कम पांच प्लस सात, सात पांच बारह आ गया। अब चूंकि बारह है लेकिन यहां पे तीन दिया, वन नहीं दे रखा, तो हम क्या करेंगे, इस बारह को तीन से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये चार आ गया, ठीक है। अब अगले स्टेप में फिर से क्या करेंगे, चार को पांच से गुणा किया, चार पंचे बीस और बीस को बीस में पांच जोड़ दिया तो कितना आ जाएगा, बीस में पांच जोड़ा तो पच्चीस आ गया। लेकिन अब यहां पे देखो पांच दे रखा है, तो अब हम क्या करेंगे, इस पच्चीस को पांच से भाग दे रहे होंगे। अब जैसे हमने इस पच्चीस को पांच से भाग दिया <clears throat> अभी कितना हो जाएगा, अब ये आपका पांच हो गया, ठीक है। अब फिर से अगले स्टेप में पांच को तीन से गुणा करेंगे, पंद्रह प्लस चार उन्नीस, तो कितना आ गया ये, ये आपका उन्नीस आ गया। कितना आ गया, उन्नीस आ गया। अब आपका आंसर क्या होगा, दिस अपॉन दिस, तो उन्नीस बटा पांच आपका आंसर हो जाएगा। <coughs> ठीक है, सिंपल है, कुछ नहीं करना, बस यहां पे जो बी की वैल्यू दे रखी है उसको भाग करते चलना, बस ये ध्यान में रखना, क्वेश्चन आसानी से आपका सॉल्व हो जाएगा। अब ये भी सेम ही तरीके से है, यहां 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 कोई दिक्कत नहीं, बस यहां पे दे रखा है इसको, तो इसको आप सॉल्व कर लेना। ये आपके लिए छोड़ रहा हूं मैं क्वेश्चन, <coughs> इसका आप आंसर निकाल के कमेंट बॉक्स में मुझे बता रहे होगे, और सारे लोग बताओगे, जितने लोग वीडियो देखो, प्रोसेस, मैं फिर से कह रहा हूं, follow the process, once you follow the process ना, अपने आप काम होने लगता है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को आप सॉल्व जरूर करना और मुझे आप सब कमेंट बॉक्स में बता रहे होगे। अब देखो ये एक नया क्वेश्चन है जहां पे हमें कुछ अलग दे रखा है। अब यहां जो हमने पहला वाला कॉन्सेप्ट यूज किया था वो यहां पे लगने जाएगा। देखो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। यहां पे क्या दिया हुआ, twenty upon twenty one upon sixty seven. अब अगर थोड़ा दिमाग लगाओ तो ये समझ में आएगा कि भाई वन अपॉन में दिया तो मतलब इस वाले की वैल्यू, वन अपॉन की नहीं, इस वाला जो नीचे वाला पार्ट है इसकी वैल्यू कितनी होगी, सिक्सटी सेवन अपॉन ट्वेंटी वन होगी। ये समझ में आ जाएगा, क्योंकि तभी वन अपॉन करेंगे तो उल्टा होके जा रहा होगा। अब देखो इसको ब्रेक करते हैं, ब्रेक करेंगे तो अपने आप समझ में आना चालू हो जाएगा और लिख लेंगे हम इसको। अब तो या फिर आप इसको ऐसे समझ लो, कि जो भी बड़ी संख्या दे रखी है उसको आप भाग देना चालू करो छोटे वाले से। दो तीन तरीके हैं, मैं सब आपको बता दूंगा। अब सबसे पहले जो बड़ी संख्या है इसको हम लोग छोटे वाले से भाग करेंगे। अब इसको हम लोग Continued Fraction में ब्रेक करने की कोशिश करते हैं। कैसे ब्रेक होगा वो देखो, 67 अपॉन 21, तो ये कितनी बार जाएगा, 20 या 60, तीन बार जा रहा होगा। तो इसको क्या मैं 3 प्लस 4 अपॉन 21 लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं, क्योंकि आप देखो तो कितना आएगा, 63 प्लस 4 67 अपॉन 21। अब ये कितना हो जाएगा हमारा, अब ये हमारा हो जाएगा 3 प्लस 1 अपॉन 21 अपॉन 4। ये सब बात हो चुकी है। ये पहले लॉन्ग तरीका देख लो, फिर हम शॉर्ट तरीके से भी कर लेंगे, ठीक है ना। पहले हम सारे लॉन्ग तरीके को देख लें, क्योंकि समझ लो पहले, जो कमजोर बच्चा है, देखो दिक्कत वही है, कमजोर बच्चा ना सीधे शॉर्टकट के पीछे भागता है। बेटा शॉर्टकट उसके लिए जिसको आती है चीजें, सबके लिए शॉर्टकट नहीं है। सब मर्ज की एक ही दवाई नहीं होगी, किसी को बुखार है उसमें हो सकता है कुछ और दवाई काम करे, आपको हो सकता है एंटीबायोटिक लेना पड़े, किसी और को हो सकता है कुछ और लेना पड़े, किसी को आयुर्वेदिक फायदा करती है, किसी को होम्योपैथिक फायदा करती है। तो प्रॉब्लम क्या है, अभी सारे बच्चे एक ही तरफ भाग रहे हैं, ठीक है ना, कि हमें शॉर्टकट चाहिए शॉर्टकट, लेकिन हर बच्चे का प्रॉब्लम अलग है, टेम्परामेंट अलग है, उसको दिक्कत अलग है, हर बच्चा शॉर्टकट से क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकता। और यही कारण है कि जिनको आता है वो और अच्छा हो जाते हैं Maths में, लेकिन जिनको नहीं आता है वो Maths में बेकार, मतलब बेकार मतलब कि उनकी Maths और खराब हो जाती है, ठीक है। अब क्या करोगे आप, अब इसको ब्रेक करो आप, तो ये कितना हो जाएगा आपका, थ्री प्लस वन अपॉन चार पंचे बीस, पांच प्लस एक बटा चार। कर सकते हैं क्या इसको हम? <coughs> कर सकते हैं क्या इसको हम? Three plus one upon five plus, तो पांच चौक बीस प्लस एक इक्कीस बटा चार। तो अब अगर आप इसको देखो ध्यान से तो हमारा क्या था ये, अगर मैं इस वाले पार्ट को लूँ सिक्सटी सेवन अपॉन ट्वेंटी जो हमने ये लिया है, तो ये हमारा आ गया A plus one upon B plus one upon C is equal to, अगर मैं इसी को इधर लिख दूं तो आ गया three plus one upon five plus one upon four. अब क्या मुझे बताने की जरूरत है यहाँ पे कि ए की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू क्या है या सी की वैल्यू क्या है? तो आप अगर ध्यान से देखो तो ये क्या है, ये आपकी ए की वैल्यू हो जाएगी थ्री, ए बराबर थ्री, थ्री तो टू ए बराबर सिक्स प्लस बी बराबर फाइव, तो फाइव को तीन से गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा, माइनस सी बराबर चार, तो चार चौक सोलह आ जाएगा ये, तो पंद्रह प्लस छः इक्कीस, इक्कीस माइनस सोलह, तो ये आपका पांच आंसर आ रहा होगा। कितना आंसर आ रहा होगा, फाइव आपका आंसर यहाँ पे आ रहा होगा। तो ये तो हो गया लॉन्ग तरीके से कैसे, लेकिन ये भी आना चाहिए आपको।
<clears throat> ये भी आपको आना चाहिए, ठीक है। अब देखो इसका सेकंड तरीका जो है सिमिलर ही, लेकिन उसको आप और आसान कर सकते हो, थोड़ा सा लिखने में आपको आसान हो जाएगा। जो भी दिया है बड़ी संख्या को आप छोटी संख्या से भाग करना चालू करो। 67 अपॉन ट्वेंटी वन, ये तीन जाएगा, तीन प्लस चार बटा इक्कीस आ गया, ठीक है। अब क्या करो, जो संख्या यहाँ बड़ी वाली फ्रैक्शन में आ रही है उस फ्रैक्शन को उल्टा करके लिख लो, तो कितना हो गया, इक्कीस बटा चार हो गई, तो कितना हो जाएगा, पांच प्लस एक बटा चार पंचे बीस, चार हो गया कि नहीं हो गया। अब ये एक बटा चार में आ गया तो और तो ब्रेक होगा नहीं यहां से। अब आप देखो सिंपली क्या है, ये आपकी ए की वैल्यू हो जाएगी, ये आपकी ए की वैल्यू हो जाएगी, ये आपकी बी की वैल्यू हो जाएगी और ये आपकी सी की वैल्यू हो जाएगी। <coughs> क्या किया हमने, 67 अपॉन ट्वेंटी वन को ब्रेक किया, प्लस जो यहां दिया हुआ है इसको उल्टा करके लिख लिया, ठीक है ना। इसका एक तरीका और भी है, आप क्या करो, 67 को 21 से भाग देना चालू करो, तो 20 तिहाई, सॉरी 21 है ना, तो 21 तिहाई तिरसठ, यहां चार बच गया। अब सेकेंड स्टेप में आप क्या करोगे, आप जिससे भाग दे रहे थे, ठीक है ना, तो उससे क्या करोगे आप, उसको आप यहां पे लिख लोगे, 21 को यहां पे लिख लिया, जो रिमाइंडर बचा था। <clears throat> अब क्या करोगे, जिससे जिससे आप भाग 21 से भाग दे रहे थे उसको हमने यहां पे लिख लिया। अब क्या करेंगे, अब फिर से भाग दो, चार पंचे बीस, एक बच गया। अब यहां पे जो जिससे भाग चार से भाग दे रहे थे, <clears throat> ये आप तब तक करते रहोगे जब तक आपका ये जीरो नहीं आ जाता, ठीक है। तो ये कंटिन्यू डिवाइड कर रहे हैं हम लोग। अब क्या होगा, जो पहली वाली वैल्यू है ये आपकी ए की वैल्यू आ जाएगी, ये आपकी बी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है ना, और तीसरी वाली वैल्यू जो है आपकी ये सी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ए बी सी की वैल्यू, तो आप सब तरीके आपको पता होने चाहिए। कई बार एग्जाम में ना कॉम्प्लिकेट कर देता है, तो अगर आप सिर्फ एक तरीका जानते हो आप सॉल्व ही नहीं कर पाओगे क्वेश्चन को। अभी SSC क्वेश्चन लेंगे तो थोड़ा सा ना आपको चालाक बनना पड़ेगा, हर तरीके जानने पड़ेंगे, तभी आपको। देखो शॉर्टकट में फिर से बता रहा हूँ, शॉर्टकट का मतलब होता है जहां लगे लगा दो, लेकिन इसका मतलब नहीं कि सिर्फ शॉर्टकट पता है। मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा और रटते जाते हैं शॉर्टकट शॉर्टकट शॉर्टकट। अरे भैया सबके लिए शॉर्टकट नहीं है, एक लेवल के बाद ही शॉर्टकट काम करेगा आपको, ठीक है ना। अच्छा मैं एग्जांपल लेता हूं, मैं आपको अमेरिका भेज दूं और मैं आपसे कहूं वो शॉर्टकट रास्ता आप जाना पसंद करोगे? नहीं करोगे। लेकिन अगर आप अमेरिका में रह रहे हो पिछले 20 साल 30 साल से, तो आपको पता है कहां से कौन सा रास्ता, आप बिल्कुल शॉर्टकट से जाओ क्योंकि आप वहां के नेटिव हो। सेम चीज Maths में है कि Maths में अगर आपको नहीं पता कि भाई आपको एकदम नई टेरिटरी, आपके लिए आप नया कुछ सीख रहे हो, तो आप अगर शॉर्टकट लगाओगे आपका काम नहीं बनने वाला, ठीक है ना। लेकिन अगर आपको Maths आती है, आप वहीं रह रहे हो, Maths ही देख रहे हो, Maths सीख रहे हो, अब आपको कोई भी शॉर्टकट दे आप लगा लोगे, तो कॉमन सेंस की बात है, आपको सब तरीके पता होने चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो यहाँ पे 58 अपॉन इलेवन कर देंगे, ये दे रखा है, तरीके से करते हैं। 58 थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं। ग्यारह पचे पचपन, पाँच प्लस तीन बटा ग्यारह, तीन बटा ग्यारह को उल्टा कर दिया, ग्यारह बटा तीन हो गया। ये कितना हो जाएगा? तीन तरीक का नौ प्लस दो बटा तीन। अब दो बटा तीन को उल्टा किया, तीन बटा दो हो गया, एक प्लस एक बटा दो, ठीक है। <coughs> अब क्या हुआ, ये ए की वैल्यू हो गई, ये आपकी बी की वैल्यू हो गई, ये आपकी सी की वैल्यू हो गई और ये आपकी डी की वैल्यू हो गई। अब कुछ भी दे दे, A plus B minus C plus two D या कुछ भी दे रहा है, आप आंसर तो निकाल सकते ही हो आराम से। <coughs> ए प्लस पाँच है, बी तीन है, तो पाँच प्लस तीन आठ, सी एक है, तो आठ में से एक गई सात, सात plus two D, two D मतलब फोर, तो सात प्लस चार ग्यारह। आपका आंसर कितना आएगा? आपका आंसर ग्यारह आएगा। मुझे आंसर में बहुत फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कुछ भी पूछ सकता है, वो दे दे two A plus two B, तो उससे फर्क नहीं, हमें ए बी सी डी की वैल्यू निकालना आना चाहिए। <coughs> अब सिमिलरली देखो यहाँ पे थोड़ा सा अलग है, ये two A two B, two A three B four C ऐसा कुछ दे रखा है यहाँ पे, ठीक है ना। तो लॉजिक वही रहेगा, ए बी सी की वैल्यू वैसे ही निकलेगी, बस आपको कैसे करना ये देखो। देखो फिर से वही करेंगे, 5011 को हम भाग करेंगे 497 से, ठीक है। 10 बार जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, <clears throat> 4970, कितना बचेगा 30 यहाँ पे 11 वहां पे, तो 30 प्लस 11 41, इकतालीस बटा फोर नाइन्टी सेवन। अब क्या करेंगे, अब इसको उल्टा कर देंगे, यही तो करेंगे ना, तो 497 अपॉन 41, 410 प्लस बयासी और तो चार सौ बानबे, बारह बार जाएगा तो बारह चार सौ बानबे हो गया, पांच बच गया, पांच अपॉन फोर्टी वन। कैसे कर रहा हूं मैं, देखो 497 को अगर मैं इकतालीस से भाग करूं तो मुझे दिख रहा भैया कि 10 बार अगर करूंगा 410 हो जाएगा, ठीक है ना। लेकिन यहाँ चार सौ सत्तानबे है, 11 बार करूंगा तो 41 और ऐड कर दो, तो 410 प्लस इकतालीस चार सौ इक्यावन हो गया। और अगर 12 बार करूंगा तो 41 और ऐड कर दो, चार सौ बानबे हो गया। चार सौ बानबे मतलब 12 बार ही जा सकता है। <coughs> ये थोड़ा सा आपको Maths की प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, Maths की प्रैक्टिस से भी आपको चीजें आ जाएंगी, ठीक है। तो 12 प्लस फाइव बाई फोर ये होगा। अब इसको उल्टा कर देते हैं, उल्टा करेंगे कितना आएगा, फोर्टी वन अपॉन फाइव। अब करेंगे तो कितना आएगा, आठ पंचे चालीस, आठ प्लस एक बटा पाँच, मिल गया एक। तो अब यहाँ पे रुक के देखेंगे, एक दो तीन, यही तीन स्टेप हैं। अब देखो यहाँ पे फिर से वही चीज, फिर से वही चीज आप देखो, ये आपकी, अब देखो ये ए की वैल्यू नहीं है, यहाँ पे टू ए है, तो इसका मतलब क्या है, ये आपका टू ए, बस यही ध्यान देना है। ये आपका थ्री बी है और फिर आपका ये फोर सी है। देखो कुछ अलग नहीं हो रहा, बस पहले यहाँ पे ए बी सी डी दिया रहता था तो हम लोग उसको ए बी सी लिखते थे। अब क्या हुआ, यहाँ पे two A two B two C या जो भी दे रखा है तो हमने टू ए लिख दिया, ये थ्री बी दे रखा है, ये फोर सी दे रखा है और ये हमारा डी दे रखा है। अब पूछा जो आपसे है, मतलब आपको पहले ए बी सी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो ए बराबर आ जाएगा पांच, बी बराबर आ जाएगा चार, तो पांच प्लस चार को जोड़ा नौ आ गया, नौ बटा सी बराबर आ जाएगा दो, तो टू सी है तो टू सी मतलब चार आ गया, चार प्लस पांच नौ, तो नौ बटा नौ आपका ये एक आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर आपका एक आ गया, ये आप इसे कर सकते हो। तो ध्यान बस एक ही चीज का रखना, दिया क्या है, ए बी सी दिया है, two A three B three C क्या दिया रखा है, उसको आप ध्यान में रखो, आप आसानी से क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हो। अब SSC में आया हुआ एक क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या दे रखा है, forty five upon fifty three, कुछ हमें यहाँ पे Continued Fraction दे रखा है। हमसे जो पूछा गया, क्या पूछा गया, four A minus B plus three C की वैल्यू हमसे यहाँ पे <coughs> पूछ रहा है। अब देखो ये क्वेश्चन सेम तरीके से ही होगा, बस यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पे माइनस साइन लगा हुआ है, इसका आपको ध्यान रखना है। अब सबसे पहले क्या करेंगे, जो बड़ा संख्या है क्या है, 53 है, उसको हम लोग 45 से भाग देना चालू करेंगे, ठीक है ना। तो अब क्या करेंगे, क्या करते हैं हम लोग पहले स्टेप में, जो बड़ी संख्या है उसको छोटी संख्या से भाग देना चालू करते हैं। तो पहले स्टेप में क्या आ जाएगा, वन प्लस, अब कितना बच जाएगा, आठ बच गया, आठ बटा पैंतालीस। सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे हम लोग, अब उल्टा कर देंगे इसको, भाग देंगे तो आठ पंचे चालीस प्लस पांच बच गया, ठीक है। अब थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, इसको उल्टा कर देंगे तो ये आठ बटा पांच आ गया। अब देखो अगर आठ बटा पांच को मैं लिखूं तो वन प्लस तीन बटा पांच आ रहा है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, प्रॉब्लम ये है कि ला देखो ये पहला स्टेप हो गया, ए की वैल्यू, ये बी की वैल्यू आ गई, ये थर्ड स्टेप का ये आ रहा है। तो अब प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे c minus two by five है, c minus two by five है, <coughs> तो अब ये तो यहाँ पे टू बाई फाइव नहीं आ रहा है। तो एक तरीका तो ये है कि भाई आप आठ बटा पांच को अगर चाहो तो यहाँ पे c, इसको अगर हम लोग चाहें तो हम क्या कर सकते हैं, c माइनस दो बटा पांच कर दें, तो ये कितना आ जाएगा, c बराबर आ जाएगा आठ बटा पांच प्लस दो बटा पांच, और ये कितना आ जाएगा? दस बटा पांच मतलब दो आ जाएगा। एक तरीका तो ये है, इसको आप इस तरीके से भी कर सकते हो। सेकेंड तरीका क्या है कि आप सोचो ना भाई, अगर एक पे नहीं दो रखे हैं हम, तो ये क्या हो जाएगा? दो माइनस दो बटा पांच अगर हम करते हैं तो क्या आठ बटा पांच मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, सी की वैल्यू टू आ रही होगी। तो आप ये तो हिट एंड ट्रायल से कर लो, या तो फिर आप इस तरह से वैल्यू रख के भी देख सकते हो, तो आपका आंसर मिल जाएगा। तो हमें वैल्यू मिल गई, हमें ए की वैल्यू कितनी मिल रही, वन मिल रही है। हमसे पूछा क्या फोर है, तो फोर माइनस बी, बी की वैल्यू कितनी है, फाइव है, तो फोर माइनस फाइव प्लस अब सी, सी बराबर टू है, थ्री सी की वैल्यू पूछ रहा है, तो थ्री सी कितना हो गया सिक्स, तो छः चार दस माइनस पाँच, ये आपका फाइव आंसर आ रहा होगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए है। तो सिंपल क्वेश्चन था, बस थोड़ा ट्रिकी था क्योंकि टायर टू का क्वेश्चन है। तो अगर आपको लॉजिक क्लियर है, बेसिक क्लियर, तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। अब SSC में आया हुआ एक नया क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन क्या दे रखा है, यहाँ पे वैल्यू दे रखी है twenty nine upon seventy nine, X Y Z प्राकृतिक संख्याएं हैं, तो two x plus three y minus z का मान पूछा क्या हुआ है आपसे, two x minus three y plus three y minus z का मान आपसे पूछ रहा है, ठीक है। अब फिर से वही लॉजिक, twenty nine upon seventy nine दे रखा है, लेकिन यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखनी है कि यहाँ पे टू दे रखा है, इसको आपको ध्यान में रखना है, अदरवाइज आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। अब देखो कैसे करेंगे इसको हम लोग यहाँ पे। अब सबसे पहले 79 को 29 से भाग देना चालू किया, कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा, प्लस 21 बचेगा अपॉन 29। ये तो हो गया पहला स्टेप, ये वाला स्टेप हमें मिल गया, x की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई। अब दूसरे स्टेप पे आते क्या करेंगे, इसको उल्टा कर देंगे, 29 अपॉन 21, कितना आ गया 29 अपॉन 21। अब ये कितना हो जाएगा, 1 प्लस एट अपॉन ट्वेंटी वन, ठीक है। अब बस ध्यान एक चीज का रखो कि यहाँ पे अब ये सेकेंड स्टेप है, तो सेकेंड स्टेप पे यहाँ पे वन अपॉन नहीं है, ठीक है ना, कि हम क्या करते हैं जब यहाँ पे वन रहता था हम इस वैल्यू को उल्टा करते हैं और यहाँ पे ले लेते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, टू अपॉन पूरा दे रखा है। तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, ऐसे केस में हम इसको कैसे लिखेंगे, हम इसको लिख रहे होंगे टू इंटू फोर, और टू को हम यहीं छोड़ेंगे और फोर अपॉन ट्वेंटी वन ही केवल लेंगे अगले स्टेप के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे टू दिया हुआ है। तो अगले स्टेप में हम क्या लेंगे, अगले स्टेप में हम सिर्फ ट्वेंटी वन अपॉन फोर ले रहे होंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर यहाँ पे चीज दे रखी है आपको यहाँ पे वो छोड़ना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा, फोर अपॉन ट्वेंटी वन, इसका उल्टा किया ट्वेंटी वन अपॉन फोर, इसको हम क्या लिखेंगे, चार पंचे बीस प्लस एक बटा नहीं चार, सॉरी एक बटा चार, ठीक है। अब बस इसका अगर ध्यान रखा तो बाकी क्वेश्चन सिंपल है। अब क्या पूछा हुआ है, टू एक्स, एक्स की वैल्यू टू है, टू एक्स बराबर कितना हो गया four plus three Y, Y की वैल्यू वन है, थ्री वाई की वैल्यू कितनी आ गई थ्री माइनस जेड। अब देखो जेड यहां पे है तो जेड कितना है फाइव, तो ये फाइव आ गया, तो four plus three seven minus five two आपका आंसर आ जाएगा। कितना आएगा, टू आपका आंसर आएगा। I hope this is the last slide. अब आपने सारे क्वेश्चन कर लिए जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं या फिर ऑलरेडी आए हुए हैं। मैं फिर से आपसे कहूंगा आप हमारे साथ बने रहिए, हम इस तरह के और भी बहुत सारे वीडियोस लेके आने वाले हैं। साथ ही साथ हम 45 डेज का एक चैलेंज भी चला रहे हैं जिसको आप देख सकते हो, जहां पे मैं डेली एक कैलकुलेशन की आपको ट्रिक बता रहा हूं, आप उस ट्रिक को भी देखिए और जैसा भी आपका फीडबैक है आप शेयर करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। Thank you.